ये जो इतनी बातें हो रही है ना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर, हर कोई आजकल पिक्चर वायरल हो रही है जो AI जनरेटेड पिक है, AI को लेकर बल दिया जा रहा है कि AI इज द फ्यूचर, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर एक चौंका देने वाली रिपोर्ट आई है और दुनिया की बड़ी कंपनीज के CEOs डर गए हैं और उन्होंने चेता दिया है। उनका सीधे तौर पर मानना है कि AI इंसानियत को, ह्यूमैनिटी को खत्म कर सकता है, समूल इसका नाश कर सकता है। कुछ समय में, कुछ सालों में AI इंसानियत को खत्म कर सकता है, ये कहना है दुनिया के टॉप बड़ी कंपनीज के CEO का। और ये रिसर्च भी सामने आई है कि एक्सेस यूसेज ऑफ AI और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे ही ज्यादा इनकॉर्पोरेट हो गया और सबके दिल दिमाग पर चढ़ गया तो इंसानियत का समूल नाश कर सकता है। एक सर्वे हुआ है जिसमें कुल 119 इंडस्ट्रीज के CEO थे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इसके प्रभाव से जुड़े तमाम सवालों के जवाब उन्होंने दिए। इस सर्वे में उनसे पूछा गया कि AI से संबंधित संभावनाएं और खतरे क्या हैं, जिसमें चौंका देने वाले परिणाम आए हैं, क्योंकि AI के चलते लोगों की नौकरियां खतरे में हैं, ये ट्रेंड आगे भी जारी रहने की संभावना है। इस सर्वे के अनुसार लगभग 34% CEOs मानते हैं कि आने वाले 10 सालों में AI और खतरनाक हो जाएगा। 8% CEOs को लगता है कि ऐसा 5 साल के भीतर हो सकता है। सर्वे में शामिल हुए 58% CEO ने बताया कि उन्हें AI के साथ-साथ होने वाले बदलाव के बारे में चिंता नहीं है और विश्वास है कि AI के खतरनाक होने की स्थिति कभी नहीं आएगी। ये कुछ ऐसा सर्वे है जो इंसानियत को खत्म कर देगा, इसकी ओर इशारा कर रहे हैं दुनिया के टॉप CEOs। अगले 5 साल में इंसानियत को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस खत्म कर देगा, ये चेतावनी वो दे रहे हैं। इससे जुड़ा जो सर्वे सामने आया है वो वाकई चौंका देने वाला है। येल CEO समिट के दौरान ये सर्वे किया गया था जिसमें AI को लेकर संभावनाएं, उसके एडवांटेजेस, प्रॉस एंड कॉन्स की बातें की गई थी। AI के चलते विलुप्त होने की नौबत आ सकती है, तो AI को लेकर तमाम चीजें ऐसे सामने निकल कर आई हैं जो नेगेटिव हैं। हो सकता है एक्सटेंशन हो जाए, चीजों का विलुप्त हो जाए, ओवरनाइट वो फिनिश हो जाए। इसको लेकर प्रोटेक्टिव मेजर्स उठाए जाने चाहिए, क्योंकि लगभग अगर ये हर इंडस्ट्री में घुस गया तो उसको पूरी तरीके से 80% खत्म करने की संभावना और क्षमता रखता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसकी वाहवाही हम लगातार सोशल मीडिया पर आजकल कर रहे हैं। सबसे बड़ा इंपैक्ट आ सकता है हेल्थ सेक्टर में, इसीलिए ये चेतावनी जारी की गई है, क्योंकि कोई भी विज्ञान होता है या सोशल मीडिया में किसी भी तरीके के रिफॉर्मेशंस होते हैं वो वेलकम है, लेकिन उसके साइड इफेक्ट्स हो कितना खतरनाक, घातक अगर ह्यूमैनिटी के लिए ही हो गया तो समझने की जरूरत है, सुधरने की और प्रोटेक्टिव यानी कि सुरक्षात्मक मेजर्स पहले से ही उठाने की बहुत ज्यादा जरूरत है।